हेलो दोस्तो मैं विजे कुमार महतो और आज मैं आप लोगों को बताने जाना हूँ गोंड जन जाती के बारे में तो वीडियो को एंट तक में बने रहे हैं आप लोगों को बहुत कुछ जानकारिया मिल जाएगी गोंड जन जाती के बारे में इंडेगा, रांची, पलामू, पुर्वी सीमभूम, पस्चिमी सीमभूम एवं सराइकिला खरसावा में हैं, जारखन के बाहर ये 36 गड, मध्य परदेश, आंधर परदेश, महराज, बिहार, गुजरात, करनाटक, पुरिशा एवं पस्चिम बंगाल में बसे हुए हैं, इस जाती का संबंध, द्रावीड पर जाती समू से, इनकी त्वचा करंग काला, बाल सीधे, नथूने फैले हुए, और सीर चोड़ा होता है, गोंड समाज तीन वर्गों में भिवाजी थे, राज गोंड, जो की अभी जालिय वर्ग, पोटेल गोंड, जो की जमिंदार एवं पूच, रायत वर्ग, एवं धूर गोंड, यह है खेतियार मजदूर, यह तीन वर्ग विविन गोत्रों में विवाजी थे, यह अपने ही गोत्र में विवाजी नहीं करते हैं, गोंड जन जाती का इवागरी, घोटूल या गोटूल कहलाता है, इनमें संयंक्त परिवार की पर्था है, संयंक्त परिवार का भाई बंद बिराधी कहा जाता है, यह चचेरी फुफेरी ममेरी बहन से विवा की प्रात्मिक्ता देते हैं, जिसे दूध लोटावा विवा कहा जाता है, इनमें बहु विवा की पर्था परचली थे, इनमें विद्वा, पुनर विवा, ए क्रिसी एवंवनों पर अधारित है अधिकांस गोंड अपने जीवन यापन के लिए क्रिसी पर निर्वर हैं ये लोग अस्थान दृत क्रिसी करते हैं जिसे दीपा या बेवार कहा जाता है कुछ गोंड वनत पादो के संग्रहन मचली मारने सिकार करने आधि पर निर्वर है इस जनजाती में मदीर्यपन का काफी ज़्यादा परचलन है इस जनजाती का परधान देवता ठाकूर देव है जो की सूरी का एक परती रूप है इसे बुढ़ा देव भी कहा जाता है अन्य परमुग देवी देवता है ठाकूर देवी जो की धर्ती देवी है फरसा पेयन जो की कूल देवता है मतिया घागरा आधि गोंडो के धार्मिक परधान को फरदंग जो की भाट या चारन कहा जाता है तो आई होब कि आप लोगों को गोंड जन जाती के बारे में बहुत कुछ जानकारिया मिल गई होगी अगर मिल गई होगी इतलीज वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर चैनल में नहीं होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस्ट कर देना तकि आने वाले जहर्खन से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मेंट सके थांक्स पर वाचिंग मैं वीडियो